हेलो फ्रेंट स्वागत है आप सबक्राइब की अपने यूट्यूब चैनल इकतास ब्यूटे पाला रंस पाम है आज मैं आपके लिए जेल नेल पॉलिश का फुल वीडियो लेके आए हैं जिसे पर्माने नेल पॉलिश पर कहते हैं तो आएए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अच्छे से रिमिश किया हैं उसके बाद में अपने क्यूटे कल को पुष करूँ इंको पीछे कर दूँगी ताकि नेल पॉलिश अच्छे से लग सकते और नेल थोड़े अच्छे शेप में दिखे सारे क्यूटे कल को पुष कर दूँगी बहुत ही ध्यान से और आराम से क करें अच्छे से सारे क्यूटे कल को पुष करेंगे अच्छे से सारे क्यूटे कल को पुष करने के बाद जो क्यूटे कल एक्स्ट्रा है उसको मैं क्यूटे कल करता से कट कर लिए इसको भी बहुत ध्यान से करना है बहुत आराम से करें और अगर आप डाइबिटिक हैं डा क्यूटिकल हमें कट करने है अच्छे से अच्छे ही मैं अपने सारे निल्स की क्यूटिकल को कट कर लूगी और अब आपने मेरे चैनल पर नए है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अब मैं निल्स को अपने शेप देलूगी जो भी आपको शेप देना हो रहा हुआ है जो भी आपको पसंदो वह आपकी पसंद पर डिपेंड है आप अपने निल्स को अच्छे से शेप कर लें जिससे मैं नेल शेप करें इसे नेल शेपर बोलते हैं बफर भी बोलते हैं नेल फाइलर भी बोलते हैं किसी किसी का क्यूटिकल बहुत ज़्यादा हार्ड होता है तो आप चाहें तो दस मिल थोड़े ल्यूप वाटर में हाथों को डिप करने के बाद भी क्यूटिकल को कट करते हैं उससे क्या वह थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा तो आप इजीली कट हो जाएगा मैंने नेल्स को क्यूटिकल पुश कर लिया है क्यूटिकल को कट कर लिया है नेल्स को शेप दे लिया है अब मैं लगाऊंगी तो कि मैं हम अपने सेल्फ के नेल पे लगा रहे हैं अपने ओरिजिनल नेल पे लगा रहे हैं तो सबसे पहले हम प्राइमर लगाएंगे ताकि ह नेल को कुछ हाम ना हो तो मैंने लिक का प्राइमर लिया है इसका एक एक कोट में अपने नेल पे लगा लूँगी प्राइमर मैंने लगा लिया है इसको क्यूर करने की जरुद नहीं है मशीन में यह ऐसे एर ड्राय है अब मैं लगाऊंगी बेस कोट सबसे पहले मैंने प्राइमर लगाया है अब मैं बेस कोट लगाऊंगी इसका भी एक एक सिंगल कोट लगाना है पूरे नेल्स पे मैं इसको लगाके 30 साटिन तब क्योर कर लिए इसलिए हम लगा रहे हैं क्योंकि हमारे अपने नेले अगर हम फेक नेल्स लगाके लगाते हैं तो हमें प्राइमर की ज़रत नहीं होती है बेस कोट लगाके इसको 30 सेकिन तक मैं क्योर करूँगी 30 या 60 जितना भी आचाय है उतने देर कर सकते हैं पेस कोट है तो ड्राय हो जाता है तब आप आपकी पसंद का कोई भी नेल पॉलिश का शेड ले सकते हैं मैंने लिया है लिख का LG 22 नमबर शेड है मैंने यह दाख शेड इसलिए लिया है क्योंकि करवा चौट भी आ रहा है तो थोड़ा सा डाख शेड अच्छा लगी का करवा चौट पर मेरी साड़ी से भी नहीं चुछ जाएगा इसमें यह वाला कलर शेड मैंने चूज किया है शेड नमबर है LG 22 लिख असका में एक एक सिंगल कोट लगा लूँगी मेरी साड़ी से मैच है यह वाला शेड इसलिए मैं यह लगा रही हूँ आपको जो लगाना हो आपकी सूम साड़ी आपको लाइट शेड पसंद है तो आप लाइट शेड लगा सकते हैं सिंगल कोट लगा कि इसको 60 सेकेंड तक हम क्योर करेंगे 60 सेकेंड मैं सेक्योर करूंगी 60 सेकेंड करने के बाद में दुबारा से एक कोट और लगाऊंगी क्योंकि वह बहुत लाइट लग रहा है और एक कोट में सिंगल कोट में फिनिशिंग भी अच्छी नहीं आती है तो सेकेंड कोट लगाऊंगी और फिर इससे 60 सेकेंड कर क्योर करूंगी कि बहुत कम कम आपको पॉलिश लेकर लगाना एक तम से बहुत जादा लेकिन नहीं लगाएंगे तो बहुत जादा ठिक लगती है तो आप थोड़ा थोड़ा प्रोड़क्त लें और अच्छे से उसको स्मर्च करें पूरे मेल्स पर मैं वापस इसको 60 सेकेंड क्योर करूंगी अब जो कलर मुझे चाहिए वह आगया है अब मैं थोड़ा सा इसमें कोल्डन कलर का क्रोम यूज कर रही हूं क्रोम को मैंने थोड़ा सा उसमें लेके बस एक ही नेल पर मैं लगा रही हूं आपको नहीं लगाना है तो आप ना लगा है और डारेक्ट आप तो टॉप कोट लगा सकते हैं मैंने सिफ एक रिंग फिंगर पर यह वाला लगाया है इसके उपर से मैं टॉप कोट लगा दूँगी टॉप कोट लगाना बहरत ज़ुम्र से इन षाहिन में अच्जा चाहि आती है जैसे अम अपक करते हैं पहले सीटी म करते हैं राइम करते हैं अब अवक् immature क्रोल कि लगाते हैं सारे चीज़ें से से जैस्शते में अम में मेक अपकल कर देते हैं यह ब्रॉट टॉप कोट है यह हमारी नेल पॉलिश को फिक्स कर देगा और शाइन भी लगे आएगा सेम वही काम है जैसा हमारे मेकप में सैटिंग्स प्रेक करेता है शाइन भी लेक़े आता है मेकप को फिक्स भी कर देता है इसको मैं 30 सेकंड क्यूर करूंगी सुइर शीक्सटी सेकींड मैं इसको क्योर कर ने के बाद हमारी जे निल पॉलिश हो यह वो कंपलीट हो जाएगी और प्लीज प्लीज अगर मैंने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें लिखिये में नेल पॉलिश कंप्लीट हो गई है वह बहुत ही अच्छी लगई है थैंक्यू फॉर वाचिंग